सेवा जोहार साथियों, हमेशा की तरह आज के वीडियो में भी हम गोंडी भाषा में कुछ क्रियाओं, संज्ञाओं और शब्दों के अर्थ हिंदी के माध्यम से जानेंगे। मैं हूं Ajay gote और आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। तो चलिए साथियों, वीडियो शुरू करते हैं। हमारा सबसे पहला हिंदी का शब्द है हिम्मत, जिसे गोंडी भाषा में जोर या फिर लाव कहते हैं। दूसरा हिंदी का शब्द है हाथ, जिसे गोंडी भाषा में कै कहते हैं। इसी तरह तीसरा रंग का नाम है हिंदी में हरा, जिसे गोंडी भाषा में हिवरो कहते हैं। इसी तरह चौथा हिंदी का शब्द है हथौड़ा, जिसे गोंडी भाषा में सुत्ती कहते हैं। पांचवा हिंदी का शब्द है सूखा, जिसे गोंडी भाषा में वत्ताल या फिर वतित्ताल कहते हैं। आगे बढ़ते हैं साथियों, अगला हिंदी का शब्द है कचरा, जिसे गोंडी भाषा में वीआर कहते हैं। इसी तरह अगला हिंदी का शब्द है कद्दू, जिसे गोंडी भाषा में कुड़सोनी कहते हैं। आठवां हिंदी का शब्द है करधन, जिसे गोंडी भाषा में करदोड़ा कहते हैं। इसी तरह नौवां हिंदी का शब्द है काम, जिसे गोंडी भाषा में कयूम या फिर बूतो कहते हैं। दसवां हिंदी का शब्द है काला, जिसे गोंडी भाषा में कार्याल कहते हैं। आगे बढ़ते हैं साथियों, अगला हिंदी का शब्द है कैंची, जिसे गोंडी भाषा में कतरी कहते हैं। बारहवां हमारा हिंदी का शब्द है कोठा, जिसे अंग्रेजी में काउसीड कहते हैं और हमारी गोंडी भाषा में कोड़का कहते हैं। तेरहवां हिंदी का शब्द है खाट, जिसे गोंडी भाषा में कटुल कहते हैं। चौदह नंबर का हिंदी का क्रिया है हमारा खाली करना, जिसे गोंडी भाषा में रिकाम कियाना कहते हैं। अगला हिंदी का शब्द है गरम, जिसे गोंडी भाषा में कास्ताल कहते हैं। आगे बढ़ते हैं साथियों, हमारी अगली क्रिया है गिनना, जिसे गोंडी भाषा में कहाना या फिर लक्काना कहते हैं। इसी तरह अगला हिंदी का शब्द है गुड़, जिसे गोंडी भाषा में गुड़ा कहते हैं। अगला हिंदी का शब्द है हमारा दूध, जिसे हमारी गोंडी भाषा में पाल कहते हैं। इसी तरह अगला हिंदी का शब्द है घी, जिसे गोंडी भाषा में पालनी कहते हैं।
अगला हिंदी का शब्द है साथियों चावल, जिसे गोंडी भाषा में नुक्कंग या फिर परेक कहते हैं। चलिए साथियों आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला हिंदी का शब्द है चीनी, जिसे गोंडी भाषा में साकेर कहते हैं। इसी तरह जो छत होती है घर की, उसे गोंडी भाषा में मुरवेश कहते हैं। अगला हिंदी का शब्द है छाछ, जिसे गोंडी भाषा में कोरोप कहते हैं। आगे बढ़ते हैं। अगला हिंदी का शब्द है धूप, जिसे गोंडी भाषा में अद्दी कहते हैं। इसी तरह हिंदी में छाँव, जिसे गोंडी भाषा में धड़मी कहते हैं। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपको गोंडी भाषा सीखने से जुड़े वीडियोस देखना पसंद है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट करके आप अपना सुझाव भी मुझे भेज सकते हैं। साथियों, आपके लाइक करने से, कमेंट करने से हमें मोटिवेशन मिलता है ताकि हम आपके लिए हमेशा इसी तरह के गोंडी भाषा सीखने से जुड़े वीडियोस बनाते रहें। तो साथियों, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए सेवा जोहार।